फ्रेंड, स्वागत है आपके अपने चैनल यूट्यूब Art Guru में। आज हम इस Video में tgt syllabus की अध्यायवार की Video भाग एक लेकर आया हूं, जिसमें प्रागैतिहासिक कला एवं कला तत्व से महत्वपूर्ण सत्तर प्रश्न शामिल किए हैं जो आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो आप कलम और कॉपी लेकर सॉल्व के लिए तैयार हो जाइए। मैं वीरेंद्र मौर्य प्रश्नों का उत्तर आपको लास्ट में बताया हूं। आप कमेंट में बताना कि आपका कितना सही है। प्रश्नों में अगर कोई त्रुटि रहती है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवश्य लिख लिख दूंगा। तो अध्यायवार सीरीज भाग एक TGT, PGT, NVS, DSP, KVS art exam के लिए ये प्रश्नोत्तर है। आपकी तैयारी होगी तो आप सॉल्व कर देंगे ज़्यादा से ज़्यादा। नंबर एक, भारतीय पुरातत्व के जनक कौन हैं? सर अलेक्जेंडर कनिंघम, दूसरा डी एच गार्डन, तीसरा जॉन मार्शल, चौथा स्टुअर्ट पिगॉट। नंबर दो, प्रागैतिहासिक चित्र उत्तर प्रदेश में कहाँ है? लिखुनिया, चंदौली, सिहारिया, सारनाथ। भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला के लेखक कौन थे? जगदीश गुप्त, एडरसन, अमरनाथ दत्त, अजीत घोष। नंबर चार, प्रागैतिहासिक चित्रों का मुख्य विषय क्या था? पशु आखेट, व्यक्त चित्रण, पौराणिक भूदृश्य। नंबर पाँच, our heritage in art की रचना किसने की? आसित कुमार हालदार, स्टुअर्ट पिगाट, बाड्रिक, उपरोक्त से कोई नहीं। नंबर छः, बिल्लास सरगम गुफा किस राज्य में स्थित है? नंबर एक तमिलनाडु, नंबर दो केरल, नंबर तीन गोवा, नंबर चार महाराष्ट्र। सातवां, अधिकांश प्रागैतिहासिक चित्रों के रंग क्या है? गेरुआ, काला, श्वेत, नीला। आठ नंबर, भीमबेटका की शिला उत्कीर्ण चित्रकारी किस अवधि के है? नियोलिथिक, पेलियोलिथिक, चैल्कोलिथिक, मेसोलिथिक। नौ नंबर, भीमबेटका की गुफाओं का रहस्य धर्मयुग साप्ताहिक में किसने प्रकाशित किया? नंबर एक वीरेंद्र नाथ मिश्र, नंबर दो डी एच गार्डन, नंबर तीन ए एल बासप, नंबर चार उपरोक्त से कोई नहीं। नंबर दस, घायल सुअर का गुफा चित्र कहाँ है? mirzapur, बेल्लारी, मानिकपुर, अमरनाथ। ग्यारह नंबर, अधिकांश प्रागैतिहासिक चित्र कहाँ मिलते हैं? गुफाओं में, महलों में, मंदिरों में, बिहारों में। होशंगाबाद किस नदी तट पर अवस्थित है? नर्मदा नदी, चंबल नदी, रोहन, कोई नहीं। नंबर तेरह, प्रागैतिहासिक चित्रकला किस सतह पर बनाई गई है? चट्टानों पर, तालपत्रों पर, लकड़ी के पटरों पर, वृक्ष के छालों पर। नंबर चौदह, ऋषमूलक पर्वतमाला में प्रागैतिहासिक साक्ष्य खोजने का श्रेय किसे प्राप्त? नंबर एक आलचिन दंपति को, नंबर दो सेल्वा राय को, नंबर तीन बाड्रिक को, नंबर चार पिगाट महोदय को।
पंद्रह नंबर, भारतवर्ष में प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज सर्वप्रथम किस क्षेत्र में हुई? पहला mirzapur, दूसरा कानपुर, तीसरा इलाहाबाद, चौथा झांसी। सोलह नंबर, प्रागैतिहासिक मानव पशु पक्षियों का चित्रांकन किस दृष्टि से करता था? नंबर एक शिकार, नंबर दो अलंकरण, नंबर तीन उपभोग, नंबर चार सभी के लिए। तो ये आंसर आपका चार सही है सभी के लिए। सत्रह नंबर, प्रागैतिहासिक चित्र प्रधानतः किस विषय से संबंधित है? नंबर एक आखेट संबंधित, धर्म संबंधित, युद्ध संबंधित, प्रकृति संबंधित। नंबर अट्ठारह, प्रागैतिहासिक काल के चित्रण की प्रमुख विशेषता है। नंबर एक मौलिकता, नंबर दो सुंदरता, नंबर तीन प्रतीकात्मकता, नंबर चार यथार्थ। उन्नीस नंबर, घायल सुअर की गुफा चित्र कहाँ है? नंबर एक mirzapur, नंबर दो झांसी, नंबर तीन मानिकपुर, नंबर चार चंदौली। बीस नंबर, पंचमढ़ी स्थित है। नंबर एक महादेव पर्वत श्रृंखला में, नंबर दो हिमालय पर्वत श्रृंखला में, नीलगिरी पर श्रृंखला में, अरावली पर्वत श्रृंखला में। इक्कीस नंबर, गुफा चित्र में किस भावना के चित्र बनाए गए? नंबर एक आध्यात्मिक भावना, नंबर दो अहिंसा की भावना, नंबर तीन सहानुभूति की भावना, नंबर चार उपरोक्त सभी। बाईस नंबर, पंचमढ़ी क्षेत्र के चित्रों को प्रकाश में लाने का श्रेय किसको जाता है? डी एच गार्डन को, मनोरंजन घोष को, स्टुअर्ट पिगाट को, इनमें से कोई नहीं। तेईस नंबर, प्रागैतिहासिक काल के चित्रों में किसके दर्शन होते हैं? नंबर एक ज्यामिति और अलंकारिकता, नंबर दो अल्परेखांकन, नंबर तीन आस्था व विश्वास, नंबर चार उपरोक्त सभी। चौबीस नंबर, चक्रधरपुर की गुफाएं किस राज्य में स्थित हैं? बिहार, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र। पच्चीस नंबर, प्रागैतिहासिक चित्रों के मानव ने किन दृश्यों को प्रमुखता दी है? नंबर एक मानव विजय के दृश्यों को, नंबर दो जंगली दृश्यों को, नंबर तीन पर्वतीय दृश्यों को, नंबर चार उपरोक्त सभी को। छब्बीस नंबर, प्रागैतिहासिक कला के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? नंबर एक प्रागैतिहासिक कला व्यक्तिवादी है, नंबर दो प्रागैतिहासिक कला वर्णात्मक है, नंबर तीन प्रागैतिहासिक कला सामुदायिक है, नंबर चार उपरोक्त सभी। सत्ताईस नंबर, प्रागैतिहासिक चित्रों में अंकित ज्यामित आकृतियाँ स्वास्तिक, षष्टकोण, वृत्त आदि प्रतीक है। नंबर एक जादू टोटका के लिए, नंबर दो धार्मिक विश्वास के लिए, नंबर तीन मानव प्रेम के लिए, नंबर चार उपरोक्त सभी के लिए। अट्ठाईस नंबर, चट्टानों को काटकर मंदिर बनाने का कार्य किस शताब्दी में प्रचलित हुआ? दूसरी शताब्दी, तीसरी शताब्दी, चौथी शताब्दी, उपरोक्त से कोई नहीं।
उनतीस नंबर उनतीस नंबर देखें, दक्षिण भारत में किस स्थान पर शैल चित्र प्राप्त हुए? सैन कुल्लू, कुपगुल्लू, टेक्कलकोटा, इनमें कोई नहीं। तीस नंबर चित्रसूत्र का उल्लेख कहाँ मिलता है? विष्णु पुराण में, रामायण में, भागवत पुराण में, उपरोक्त सभी में। इकतीस नंबर कौषीतकि ब्राह्मण में संगीत को कहा गया है। शिल्पकला, काव्यकला, नृत्य कला, उपरोक्त सभी। बत्तीस नंबर चित्र लक्षण ग्रंथ के रचयिता हैं नग्नजीत, बामन, भरत मुनि, उपरोक्त से कोई नहीं। तैंतीस नंबर निम्नलिखित में आए किसका रूपप्रद कला से संबंध नहीं है? स्वर, रेखा, वर्ण, अंतराल। चौंतीस नंबर निम्नलिखित में कौन सी कला अर्थ प्रधान कला है? काव्य, चित्र, रूप, कोई नहीं। पैंतीस नंबर चित्रण के धरातल कितने आयाम होते हैं? दो, तीन, चार, छः। छत्तीस नंबर भारतीय चित्रकला की विशेषता है अंतःकरण की प्रेरणा, सत्यम शिवम सुंदरम, उत्कर्ष एवं उन्नयन, उपरोक्त सभी। सैंतीस नंबर सिरेपुर कास्टिक की एक प्रक्रिया है। कांसा, मृदशिल्प, फाइबर ग्लास, सीमेंट। अड़तीस नंबर किस आधार पर काव्य को कला माना जाता है? रस उत्पत्ति, अर्थ उत्पत्ति, ध्वनि उत्पत्ति, रूप उत्पत्ति। सादृश्य रंग है ये उनतालीस नंबर। नंबर एक पीला नारंगी, पीला बैगनी, नारंगी नीला, हरा लाल। चालीस नंबर नाट्यशास्त्र में मूल रंग है। नंबर एक लाल पीला श्याम, नंबर दो लाल पीला नीला, नंबर तीन लाल पीला सफ़ेद, नंबर चार हरा पीला लाल। अब इकतालीस नंबर देखें, अरस्तु के अनुसार कला है। नंबर एक अनुकृत, नंबर दो भाव, नंबर तीन अभिव्यक्त, नंबर चार कोई नहीं। बयालीस नंबर भाव कला को क्या देता है? नंबर एक अभिव्यक्त, नंबर दो परिवर्तन, नंबर तीन आनंद, नंबर चार उद्दीपन। तिरालीस नंबर किस द्रव्य से क्ले की मजबूती प्राप्त होती है? नंबर एक भूसी हस्क, नंबर दो कपास के रेशे, नंबर तीन रेत, नंबर चार उपरोक्त से कोई नहीं। चौवालीस नंबर चार लक्ष्यों में किसके साथ चित्रकला का संबंध है? नंबर एक काम, नंबर दो मोक्ष, नंबर तीन धर्म, नंबर चार अर्थ। पैंतालीस नंबर लेपिस लाजुली से कौन सा रंग बनता है? नंबर एक नीला, नंबर दो पीला, नंबर तीन हरा, नंबर चार लाल। छियालीस नंबर आलंबन तथा उद्दीपन किसके भेद हैं? विभाव, वर्णिकाभंग, प्रमाण, लावण्य। सैंतालीस नंबर विष्णु धर्मोत्तर पुराण किस कला से संबंधित है? चित्रकला, मूर्तिकला, स्थापत्य कला, सभी कला से। अड़तालीस नंबर जिसमें विशेषता या गुणों द्वारा आकृति में वास्तविकता की अभिव्यक्ति हो उसे कहते हैं। रूप, लावण्य, भाव, उपरोक्त सभी। उनचास नंबर, छापा चित्रण में सॉफ्ट ग्राउंड बनाने के लिए प्रयुक्त करते हैं। नंबर एक रेजिन, नंबर दो जिंक पाउडर, नंबर तीन वैसलीन, नंबर चार बिटुमिन पाउडर। पचास नंबर, भरत मुनि ने कला को किन दो वर्गों में विभाजित किया है? नंबर एक ललित कला व शिल्प कला, नंबर दो बाह्य कला व गोपनीय कला, नंबर तीन ललित कला व उदार कला, नंबर चार मूर्त कला व अमूर्त कला। इक्यावन नंबर, परिप्रेक्ष्य कितने प्रकार का होता है? नंबर एक दो, नंबर दो चार, नंबर तीन आठ, नंबर चार तीन। ये यहाँ पे चार लिखने में भूल हो गई। बावन नंबर, चित्रों में भाव आंतरिक सौंदर्य का बोधक है। लावण्य किसका बोधक माना जाता है? नंबर एक बाह्य का, नंबर दो आंतरिक का, नंबर तीन अनुपातिक का, नंबर चार उपरोक्त सभी। तिरपन नंबर, बौद्ध दर्शन के साहित्य में सौंदर्य शास्त्र से संबंधित ग्रंथ कौन सा है? ललित विस्तर, कामसूत्र, चित्रसूत्र, उपरोक्त सभी। चौवन नंबर, षडंग साधना का चरम बिंदु है। नंबर एक वर्णिका भंग, नंबर दो लावण्य योजना, नंबर तीन रूप भेद, नंबर चार उपरोक्त सभी। पचपन नंबर, रामायण में उल्लिखित सीता का स्वर्ण प्रतिमा किसने बनाया? नंबर एक मैं ने, नंबर दो दशरथ ने, नंबर तीन रावण ने, नंबर चार भरत ने। छप्पन नंबर, दक्षिण भारत में राजकुमारों को चित्रकला सीखना अनिवार्य था, किस विद्वान का मानना था? दंडी का, सोमदेव, विज्ञानेश्वर, सभी का। सत्तावन नंबर, वीर रस का स्थायी भाव क्या है? नंबर एक वीरता, नंबर दो उत्साह, नंबर तीन क्रोध, नंबर चार कोई नहीं। अट्ठावन नंबर, युद्ध और शांत नामक पुस्तक के लेखक हैं। नंबर एक टॉलस्टॉय, नंबर दो हीगेल, नंबर तीन क्रोचे, नंबर चार कोई नहीं। उनसठ नंबर, ध्वनि सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? नंबर एक आनंद वर्धन ने, नंबर दो हीगेल ने, नंबर तीन कुंतक ने, नंबर चार उपरोक्त सभी ने। साठ नंबर, कला का उद्गम किस भारतीय मानवीय भावों का परिचायक है? सौंदर्य का, आनंद का, रचना का, सभी का। इकसठ नंबर, कामसूत्र में चित्रकला को किस नाम आय संबोधित किया है? आलेख, शिल्प, काष्ठ, रूप भेद। बासठ, किस दार्शनिक ने सौंदर्य के बारे में कहा है केवल कला सही अर्थों में सौंदर्य की अभिव्यंजना? ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नंबर एक हीगेल, नंबर दो सिसरो, नंबर तीन थॉमस हॉब्स, नंबर चार अरस्तु। तिरसठ नंबर, लावण में लावण्य को मोती की तरलता के समान किसने बताया है? नंबर एक रूप गोस्वामी ने, नंबर दो भरत मुनि ने, नंबर तीन विश्वनाथ ने, नंबर चार उपरोक्त से कोई नहीं। चौंसठ नंबर, माइकल एंजेलो ने मानव देहाकृति को कितने भागों में बांटा है? नंबर एक आठ, नंबर दो सात, नंबर तीन दस, नंबर चार उपरोक्त से कोई नहीं।
पैंसठ नंबर, बृहद कला कोश के लेखक कौन है? नंबर एक विनोद भारद्वाज, नंबर दो रूप नारायण, नंबर तीन शेखर सेन, नंबर चार ज्योतिषी जोशी। सिक्सटी सिक्स नंबर देखें, घूमने पर श्वेत रंग उत्पन्न करने वाले वर्ण चक्र का आविष्कर्ता कौन है? न्यूटन, लियोनार्डो, ओस्टवाल, कोई नहीं। सड़सठ नंबर, अलंकारिक आलेखन किन रेखाओं से बनाए जाते हैं? लयात्मक रेखा, ज्यामितीय रेखा, सीधी रेखा, कठोर रेखा। ये भी आपका सड़सठ नंबर इम्पोर्टेंट है। अड़सठ नंबर, नृत्य संगीत का दृश्यकरण है, यह कथन किसका है? सुसर लैंगर का, भरत मुनि का, अरस्तु का, उपरोक्त से किसी का नहीं। सिक्सटी नाइन देखें, रौद्र रस का रंग क्या है? लाल, नीला, काला, पीला। सत्तर, चित्र में तान का प्रयोग किसमें होता है? नंबर एक संपूर्ण चित्र में, नंबर दो पृष्ठ में, नंबर तीन आकृतियों में, नंबर चार उपरोक्त सभी में। तो फ्रेंड्स, इस सत्तर क्वेश्चंस के प्रश्नों के आंसर सभी में ए सही है, एक नंबर सही है। सभी प्रश्नों में, सत्तर प्रश्नों में सभी का आंसर नंबर एक संपूर्ण चित्र जैसे दिया है सत्तर में, तो ये एक है संपूर्ण चित्र। इसी तरह से हर प्रश्न में सबका आंसर आपका एक है। तो फ्रेंड्स, ये रहा आपके सत्तर प्रश्नों का अध्यायवार वीडियो भाग एक। फिर मिलेंगे अध्यायवार की नेक्स्ट वीडियो में भाग दो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ।